नमस्कार मैं उन्षी गास्रा और आप देख रहें जीयन भारत जैसा आप देख सकते हैं जारकन उच्छ नयाले के बाहर खड़े हैं क्योंकि यहां अंदर आभी बहुत इंपोर्टन सुनवाई चल रही है यह जो सुनवाई है वो एक PIL दागा गया है याचिका करता जो है व नहीं करेगी यह तो अंदर की सुनवाई से ही निकल के सामने आएगा सुनवाई में अभी काफी वक्त है पहले लंच होगा उसके बाद फिर से एक बार सुनवाई होगी तो रात तक शायद कुछ इंफॉर्मेशन मिले जिसका अब्रेट हम आपको कल देंगे लेकिन हम आपको यह बताना चाहते हैं कि अगर जाच होती है तो क्या कुछ निकल के सामने आएगा अगर याचिका करता ने साफ तोर पर उन्होंने प्रतिवादी बनाया है ED को IT को IT को इसके साथ ही SSP को SP को OVC प्रतिवादी को और इन सब को प्रतिवादी बराया है और कहा है कि यह जो हमला हुआ है दस्तारी को हिंसा हुआ है एक संगठन के दौरा पत्थर बाजी हुए इसका जाच नाइए को कराना बहुत जरूरी है क्योंकि यह पूलिस अस्तरी जाच से कुछ नहीं होगा जिस त जनकारी चाही कि फंडिंग कहां से हुई कहां पर प्लैन बनाया गया और ऐसा भी माना जा रहा है कि राची में फिलाल कुछ रोहिंग्या के मुसल्मान और बंगलादेश के मुसल्मान रह रहे हैं यह रोहिंग्या और जो बंगलादेश के मुसल्मान है इनके रहने के वज जारकन संपती विनास 2016 जो लौ है उसके तहत जो भी आरोपी उग्रबादी जो पत्थर बाजी करते हुए पकड़ाया है या जिनों जो हिंसा में सामिलते उनके घर को तहस तहस किया जाए उनके घर पे बुल्डोजर चलाया जाए उनके घर को पूरी तरीके से उनके बुल्डोजर तो चला चुकी है अब तो योगी जी का नाम भी रख दिया रख दिया गया है बुल्डोजर वाले बाबा जी हां तो जारकन में इस तरह की एक कोशिश की गई थी यूपी मॉडल अगू करने की पोस्टर के साथ बहुत विफल रही लेकिन अब याचिका करत साथी वेल आइकन बटन दवाना न भूले